जो लड़कियां कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रही हैं उनके लिए मैं टॉप फाइव गवर्नमेंट जॉब्स बताने जा रहा हूं, और अगर उनका फॉर्म वो 2024 में भरती हैं तो यकीन मानो उनका सिलेक्शन 2025 में कंफर्म है। आपको मैं बता दूं, इस वीडियो में मैं एक और बात करने जा रहा हूं कि लगातार अगर वो छह माह तक ये काम करते हैं, कौन सा काम वो मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है, तो सिलेक्शन निश्चित तौर पर आपका हो जाएगा। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं वो पांच गवर्नमेंट जॉब्स कौन सी हैं। चलिए, तो पहला जॉब्स आपके सामने रेलवे एनटीपीसी का है, जिसमें ग्रेजुएट लेवल के अलग वैकेंसीज हैं और आ, इंटर लेवल की अलग वैकेंसीज हैं। आपको बता दें ग्रेजुएट लेवल में 8113 पोस्ट हैं, ठीक है, जिनका आप फॉर्म दोनों ही वैकेंसीज अलग हैं, यानी दो बार आपको फॉर्म भरने हैं, एक तो ग्रेजुएट लेवल का और एक आ, इंटर लेवल का। चलो आपको हम बता देते हैं जो ग्रेजुएट लेवल है उसकी जो लास्ट डेट है वो तेरह अक्टूबर है, उससे पहले आप जल्दी से फॉर्म भर लीजिए, ठीक है। और इंटर लेवल में आप 20 अक्टूबर तक फॉर्म भर सकते हैं, उसकी अंतिम तिथि 20 अक्टूबर है, ठीक है। अब इंटर लेवल में कितने पद हैं? 3445 पद, यानी दोनों ही पदों को अगर मिलाया जाए तो 11558 पद हैं। आप एक बार जल्दी से देख लीजिए, यहां पर स्टेशन मास्टर की नौ सौ चौरानवे पोस्ट है, सबसे बड़ी पोस्ट स्टेशन मास्टर की ही है, ठीक है। Chief commercial cum ticket supervisor की सत्रह सौ छत्तीस पोस्ट, गुड्स ट्रेन मैनेजर की इकतीस सौ चवालीस पोस्ट, और यहां पर जो दो टाइपिस्ट की पोस्ट है, एक पंद्रह सौ सात और एक सात सौ बत्तीस है। इसी तरीके से ये भी पोस्ट है, आप इनको अगर जूम करके पढ़ना चाहते हैं तो आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। ये कुछ पोस्ट है, ये इंटर लेवल की पोस्ट है, और ये रही, ये जो पोस्ट है ये है ग्रेजुएट लेवल की। चलिए इनका आप फॉर्म जरूर भर दीजिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतर जॉब्स हैं। अगर आप स्टेशन मास्टर बन जाती हैं तो आप सोच के देखिएगा कितना अच्छा रहेगा, कितना कंफर्टेबल आपके लिए रहेगा ये जॉब्स, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहां पर हम पुलिस का दूसरा जो जॉब है वो पुलिस के लिए है, ठीक है। कुछ जो लड़कियां हैं वो उनका सपना होता है कि यार पुलिस बन जाए, उनको वर्दी मिल जाए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं UP POLICE कांस्टेबल में साठ हजार वैकेंसी तो हो ही गई है, ठीक है। इनका ये तो क्लियर हो चुकी है, इनका पेपर भी आप लोगों ने दे ही लिया होगा। लेकिन अब जो UP POLICE कांस्टेबल की दो हज़ार पच्चीस में लगभग पचास हजार वैकेंसी आने वाली है, और अभी योगी सरकार ने यहां पर बोला भी है कि बीस परसेंट आरक्षण लड़कियों को मिलेगा, यानी अगर बीस परसेंट निकाला जाए तो कुल मिला के दस हजार वैकेंसी आप लोगों के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में है, ठीक है। तो आप इनकी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। अब यहां पर बिहार अगर कांस्टेबल की आप अगर तैयारी करना चाहते हो तो उसमें भी दो हज़ार पच्चीस में लगभग चौबीस हजार वैकेंसी। अब ये जो वैकेंसी है ना, ये दो हज़ार चौबीस में ही आ जाएंगी, जिनका फाइनल रिजल्ट आपको दो हज़ार पच्चीस में देखने को मिलेगा। ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा, चौबीस हजार लगभग वैकेंसी आएंगी, जिसका पैंतीस परसेंट, ठीक है, बिहार सरकार पैंतीस परसेंट आरक्षण लड़कियों के लिए रख रहा है, जिसमें इक्यासी सौ पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी केवल लड़कियों के लिए, ठीक है। इसी तरीके से अगर एमपी की आप तैयारी करना चाहती है पुलिस में दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा ठीक है, ये सब की तैयारी आप पुलिस में कर सकती हैं कांस्टेबल के लिए, ठीक है। तीसरी जॉब्स कौन सी आपके लिए सही रहेगी? यूपीएसआई, ठीक है, सबसे ही बेहतरीन जॉब, ड्रीम जॉब कह सकते हैं इसको, ठीक है। अब इसमें समझ लो कि 5000 वैकेंसी आने वाली है कुल मिलाकर, ठीक है, और बहुत ही जल्दी ही आने वाली है, 2-3 महीने में आपको देखने को मिल जाएंगी, जिसमें 20% अगर हम देखें तो 1000 पोस्ट लड़कियों के लिए है। 1000 पोस्ट पर आपको अप्लाई करना है और 1000 पोस्ट में मैं तो मानता हूं बहुत अच्छी पोस्ट है 1000, जिसमें आपका सिलेक्शन अच्छे से हो सकता है। पढ़ना कैसे वो मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। अब यहां पर आपको यहीं पर बिहार अगर, अ, एसआई की बात करें तो 2000 वैकेंसी कुल मिला के आ रही है, जिनका 35% निकाले तो सात सौ, 700 वैकेंसी लड़कियों के लिए हैं, ठीक है। तो आप यहां पर टोटल अगर देख लें तो आप यूपीएसआई का भी फॉर्म डालें, बिहार एसआई का भी फॉर्म डालें, ठीक है, क्योंकि एसआई का जिनका जिनका जिन लड़कियों का सपना है वो एसआई की 1000 और 700 यानी कुल मिला के 1700 पोस्ट पर वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। आगे है एसएससी। आप जानते हो सीजीएल का, आ, प्री, प्रीलिम्स हो चुका है, मेंस की तैयारी कर रहे हैं, सीएचएसएल का, लेकिन मैं इसलिए इसको लिख कर लाया हूं, जो भी लड़कियां अगर एसएससी की तैयारी करना चाहती हैं तो इन फॉर्म इनको भर सकते हैं। जैसे अगर आ, आपका ग्रेजुएशन हो गया है तो वो सीजीएल का फॉर्म अप्लाई कर दें, अगर इंटर हो गया है तो वो सीएचएसएल का फॉर्म भर सकते हैं। 2025 में काफी अच्छी वैकेंसी देखने को मिलेंगी, लेकिन तैयारी आपको अभी से करना है अगर आपका एसएससी में जाने का सपना है, ठीक है। तो एसएससी में एमटीएस अगर टेंथ आपका पास है तो अगर आप सोच रहे हो एसएससी की तैयारी करें तो आप एमटीएस की तैयारी कर सकते हो। 2025 में इसमें भी काफी वैकेंसी देखने को मिलेंगी, ठीक है। अगर आपको टाइपिंग आती है, अच्छी आपकी टाइपिंग है तो आप, ठीक है, टाइपिंग के साथ शॉर्ट हैंड है तो आप स्टेनो, एसएससी स्टेनो की तैयारी कर सकती हो, ठीक है। चलो ये चीज हो गई। अब एसएससी के साथ आपको पता है कि अभी SSC GD के फॉर्म चल रहे हैं जिनको आप भर सकते हैं, क्लियर है। तो यहां पर आपको आ, कुल पद जो देखने को मिलेंगे वो उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी पद देखने को मिलेंगे, जिसमें लड़कियों के लिए जो आरक्षित है वो अड़तीस सौ उनहत्तर, तीन हजार आठ सौ उनहत्तर पद हैं जो लड़कियों के लिए हैं, ठीक है। अब कुछ लड़कियां पूछेंगी सर प्रेफरेंस बता दीजिए कि लड़कियों के लिए कौन सी जॉब बेस्ट होती है, तो आपको बता दें सबसे अच्छी लड़कियों के लिए जॉब जो होती है वो सीआईएसएफ की होती है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आप सीआरपीएफ डाल सकते हैं, तीसरे नंबर पर आप बीएसएफ डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर रहा आपका। अब इसमें भी बता दें जो आपका एग्जाम देखने को मिलेगा वो जनवरी से फरवरी लगभग पांच से छह महीने का समय इसमें भी मिल जाता है। अभी तक जितने भी एग्जाम हमने बताए हैं सब में पांच से छह महीने का समय मिल रहा है। चलो ये चीज हो गई। अब इसके बाद कैसे आपको पढ़ाई करनी है, मुद्दा ये है, मुद्दा ये है कि आपको ये जो हमने जॉब्स बताई हैं इनकी तैयारी अभी से शुरू करनी है। बहुत सी लड़कियां ऐसी होंगी जो इंटर पास करने के बाद तैयारी करने का सोच रही होंगी, बहुत सी लड़कियां ऐसी होंगी जो ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद तैयारी करने के लिए सोच रही होंगी, ठीक है। बहुत सी ऐसी भी लड़कियां होंगी जो हाई स्कूल के पास, जैसे SSC MTS की आप तैयारी कर सकते हो। चलो सब कुछ हटाओ। अब यहां पे दो टाइप की लड़कियां होती हैं, ठीक है, दो टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं ऐसा मान लो, जिसमें पहले टाइप की जो लड़कियां देखते हो आपको ऐसी होती हैं कि जैसे ही कोई फॉर्म आया, जैसे ही कोई, जैसे एनटीपीसी का फॉर्म आया, एनटीपीसी के लिए आपने पूरा मन बना लिया कि अब एनटीपीसी की तैयारी करनी है, तुरंत SSC GD का आ गया। अब क्या करना है, वही बच्ची वही लड़की वो तुरंत तैयारी करने लगती है SSC GD की। UP POLICE का फॉर्म आ गया, UP POLICE में तैयारी होने लगी। फिर उसके बाद यूपीएसआई का आया, यूपीएसआई का बैच ले लिया, यूपीएसआई में तैयारी। ये नहीं करना है आपको। सच्चाई बता दें, जो एग्जाम वाइज तैयारी करते हैं, जो स्टूडेंट एग्जाम वाइज तैयारी करते हैं, उनके सिलेक्शन की जो प्रोबेबिलिटी होती है, जो पॉसिबिलिटी होती है, वो केवल टेन परसेंट होती है, दस परसेंट। सोच के देखिए, आप किसी भी एग्जाम को उतना टारगेट ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप क्या होगा, तो आपका सिलेक्शन होने की संभावना कम हो जाएगी। आपने एनटीपीसी को टारगेट किया कि हम एनटीपीसी की तैयारी करेंगे, तो तुरंत पुलिस का फॉर्म आया, आपने पुलिस का भी भर दिया, अब आपको पुलिस का भी देखने, देखना है। तुरंत यूपीएसआई का आया, यूपीएसआई का। तो इसमें क्या होता है, इसमें हो जाता है कि आप डिस्टर्ब हो जाते हो, ठीक है। कोई एक एग्जाम आप टारगेट नहीं कर रहे हो, तो इसमें क्या है, सिलेक्शन का पॉसिबिलिटी है केवल दस परसेंट, ठीक है। चलो करे क्या फिर, तो भैया आपको तैयारी करनी है सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। ध्यान से सुन लो, जिनको सिलेक्शन चाहिए दो हज़ार पच्चीस में सौ प्रतिशत, उनको क्या करना है, वो एग्जाम वाइज प्रिपरेशन नहीं करेंगे। अभी से कसम खा लो, आपकी जो प्रिपरेशन होगी, आपकी तैयारी जो होगी, वो तैयारी होगी सब्जेक्ट वाइज। आप जानते हो जितने भी मैं पीछे के एग्जाम बताकर आया हूं, ये जितने भी एग्जाम हैं होने वाले हैं, उसमें आपको तैयारी करनी, किसी एक एग्जाम को टारगेट नहीं करना है, आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, आपको पूरा मैथ्स कंप्लीट करना है, जीके जीएस कंप्लीट करना है, रीजनिंग कंप्लीट करना है, हिंदी कंप्लीट करना है, इंग्लिश, ये पांच सब्जेक्ट पे आपको पकड़ बनानी है, ठीक है। तो आपका जो पॉसिबिलिटी होगा वो नब्बे परसेंट। ऐसे कई स्टूडेंट्स हैं हमारे पास भी जिनका सिलेक्शन एक एग्जाम में नहीं, जब सिलेक्शन होना शुरू होता है तो एक साथ ही चार से पांच एग्जाम फोड़ के चले आते हैं, फिर रिजल्ट आते रहते हैं, उनका सिलेक्शन होता रहता है। क्यों? उन्होंने अपना जो तैयारी किया है वो सब्जेक्ट वाइज तैयारी किया है, क्लियर है। तो उसके बाद उनका एग्जाम निकलता जाता है, वो सारे फॉर्म भरते जाते हैं, चाहे वो एनटीपीसी का है, पुलिस का है, यूपीएसआई का, उसका भी फॉर्म भर दिया, SSC GD का है, उसका भी फॉर्म भर दिया। अब जब जब उसका पेपर लगा होगा, जैसे एनटीपीसी के लिए बीस दिन बचे हैं, तो क्या किया, बीस दिन बीस मॉक टेस्ट लगा लिए, एक एक मॉक टेस्ट लगा दिया। कभी ऐसा तो होगा नहीं सारे एग्जाम एक साथ होंगे, एग्जाम एक एक महीने के डिस्टेंस पे होते हैं, ठीक है। जब पुलिस का एग्जाम आया तो आपने पुलिस के मॉक टेस्ट लगा लिए, तो यूपीएसआई का आया, यूपीएसआई के मॉक टेस्ट, यूपीएसआई के प्रीवियस ईयर देख लिए, बस इतना करना है। लेकिन जब तैयारी शुरू करोगे ना, तो आप सब्जेक्ट वाइज तैयारी शुरू करोगे, आप पांचों सब्जेक्ट बहुत ही मजबूत करना है आपको बेसिक से, क्लियर है। अब कैसा हो, कैसे होगा, तो आपको हम बता दें, सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर मुझे कॉम्पिटिशन की तैयारी करनी है, मैं कैसे शुरुआत करूं, ठीक है, मैं कैसे शुरुआत करूं, मैं कैसे अच्छा कर पाऊंगी, ये सारे क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं।
जिसमें मैं आपको बता दूं ये पांच बेसिक बुक्स जिनसे आपको पढ़ाई शुरू करनी है। ये पांच बेसिक बुक कौन सी हैं, तो मैं ये इन, इनसे ज्यादा कुछ लेने की जरूरत नहीं है। अभी आप क्या देखते हो, बहुत सारी किताबें लेकर आ जाते हो जिसमें फिर से वही चीजें आती हैं, पढ़ने का मन नहीं लगता है। तो आप कम किताबें लें और उनका रिवीजन कई बार करें। जैसे मैथ्स के लिए सबसे अच्छी किताब है SD YADAV बुक। किसी भी किताब का प्रमोशन नहीं है, ये हमको अच्छी लगती है, मुझे लगता है इन किताबों से बच्चा डिस्टर्ब नहीं होगा और अपना बेसिक कंप्लीट कर लेगा। फिर उसके बाद कुछ भी करो यार, कहीं भी जाओ, कोई भी किताब लगाओ, कोई मतलब नहीं, लेकिन अगर शुरुआत करनी है तो ये सबसे परफेक्ट किताब है। ठीक है, जीके जीएस की lucent नीली वाली किताब ये है जीके जीएस के लिए। ठीक है, lucent की किताब वो हो गई। रीजनिंग के लिए बेटा अरिहंत की किताब ये वाली आर के झा की अरिहंत की किताब है, ये वाली आप ले सकते हो। हिंदी की तैयारी करने के लिए आप lucent की ही हिंदी वाली किताब ले सकते हो। ठीक है, इंग्लिश के लिए आप नीतू मैम की किताब ले सकते हो, ये वाली ले सकते हो। ठीक है, मैथ के लिए SD YADAV आपके सामने ये है किताब। तो ये किताबें आप लेकर अपना पढ़ाई शुरू कर सकते हो और तीन से चार पांच महीने में आपका कंप्लीट हो जाएगा। कुछ बच्चे कहेंगे सर बैच अगर होता तो और अच्छा होता, तो फिनिक्स टीम के तहत, फिनिक्स टीम के अंदर आपको यहां पर इतने बैच पढ़ाए जा रहे हैं जिसमें पूरी फिनिक्स टीम शामिल है, सबके अलग-अलग बैच हैं, जिससे पूरा बेसिक छह माह में कंप्लीट कर सकते हो। आपको पता है अगर किताब से कंप्लीट करने की कोशिश करते हो तो लगभग एक साल का तो समय चाहिए, लेकिन अगर हमारे साथ आप पढ़ते हो, हमारे टीचर्स के माध्यम से आप पढ़ते हो, तो आपका समय तो बचेगा ही और आपके कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, समय भी बचेगा, छह माह में ही आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। जैसे आप मैथ्स मैजिशियन में आते हैं, मैथ्स आपको पढ़ना है तो मैथ्स मैजिशियन का बैच है जो चौदह सौ निन्यानवे का नहीं, आप राम फोर्टी कूपन, ये ध्यान रखिएगा, राम फोर्टी कूपन कोड लगाएंगे तो आपको नौ सौ का पड़ जाएगा। ठीक है, आपको जीके जीएस पढ़ना है तो त्रिशूल बैच फोर पॉइंट जीरो लगाएंगे तो ये बैच आपको चौदह सौ, चौबीस सौ निन्यानवे का नहीं मात्र पंद्रह सौ का पड़ जाएगा। और सारे ही बैच हमारे जो हैं लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ है। रीजनिंग का लेना है तो तार्किक बैच है टू पॉइंट जीरो, चौदह सौ निन्यानवे का नहीं, ये नौ सौ का पड़ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से हिंदी का लेना है आपको तीन सौ साठ पड़ जाएगा। आपको डिस्काउंट के लिए राम फोर्टी लगाना है। लेकिन कुछ बच्चे कहेंगे सर हम ऐसे अलग-अलग बैच नहीं लेना, मुझको अलग अलग बैच से हमारी तैयारी नहीं हो पाएगी। कुल मिला के अगर ये सारे बैच आप लोगे तो उनतालीस सौ उनसठ रुपए का प्राइस आ रहा है। लेकिन अगर आप एक साथ सारे बैच लेते हो, ये सारे ही batch math magician two point zero, Trishul batch four point zero, Tarkik batch two point zero, ये सारे ही बैच अगर आप एक साथ लेते हो तो बेटा आपको ये जो बैच है पांच कोर्स का निचोड़, ये पूरे का पूरा जो पांचों कोर्स जिसमें आपको त्रिशूल बैच मिल जाएगा, मैथ मैजिशियन बैच, तार्किक बैच, सुप्रीम बैच, इंग्लिश के लिए महासंगम बैच, हिंदी के लिए पांचों बैच आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे फाउंडेशन बैच थ्री पॉइंट जीरो में। फाउंडेशन बैच थ्री पॉइंट जीरो आपको यहां चौंतीस सौ, वहां पर कितने का था, डिस्काउंट करने के बाद उनतालीस सौ का पड़ रहा था, लेकिन ये चौंतीस सौ का नहीं पड़ेगा। ये बैच आपको कितने का पड़ जाएगा, मात्र इक्कीस सौ रुपए का। ध्यान से सुन लेना, ये बैच अगर आप लेते हो तो मात्र इक्कीस सौ रुपए का मिल जाएगा। पैंतीस सौ रुपए का जो बैच ऑलरेडी है, फोर्टी परसेंट डिस्काउंट इस पे मिल जाएगा। लाइफ टाइम इसमें पढ़ सकते हो आप। बस आपको करना क्या है, कूपन कोड लगाना है ये राम फोर्टी। जैसे ही आप एप्लीकेशन, एप्लीकेशन कौन सा है तो बेटा एप्लीकेशन हमारा PHOENIX ACADEMY UNNAO है, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है, जाकर नाम नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कर लेना। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा, पेड कोर्स में जाएंगे, सारे बैच आपको उपलब्ध है वहीं पर, सारे बैच आप ढूंढ सकते हैं वहां पर, ठीक है। कोई भी दिक्कत आ रही तो इस नंबर पे कॉल कर लेना, सात सौ सात सौ इकहत्तर इक्कीस जीरो आठ। तो आपको हम बता दें जो फाउंडेशन बैच पैंतीस सौ का, जिसमें सारे ही बैच हैं, सारे बैच इंक्लूड हैं, जीएस का भी बैच है, सब कुछ आपको मिलने वाला है। तो अगर आप राम फोर्टी कूपन कोड यूज कर लेते हैं बेटा, तो आपको इक्कीस सौ, फोर्टी परसेंट डिस्काउंट के बाद इक्कीस सौ रुपए में मात्र मिल जाएगा ये, ठीक है। तो मैं चाहता हूं हमारी टीम के साथ जुड़ो, हमेशा के लिए हमारी टीम से पढ़ो और जल्दी से सिलेक्शन ले लो, बस यही हमारी आशा है। आप यहां पर समझ सकते हैं कि अगर कोई भी दिक्कत आ रही है तो इस नंबर पर, या हमारा दूसरा नंबर है, अगर ये बिजी जा रहा है तो इस पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। कोई समस्या अगर आ रही है तो ठीक है। तो अच्छा, आपको यहां पर ये जो हमने जॉब्स बताई हैं, ठीक है, जैसे हमने यहां पर बताया आप एनटीपीसी, पुलिस, यूपीएसआई, SSC GD, अब एसएससी में CGL, CHSL, MTS किसी की तैयारी कर सकते हो। तो उसमें आज से जरूर कसम खा लेना कि मुझे कंपटीशन की तैयारी करनी है सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। फिर उसके बाद फॉर्म सारे भरने हैं, जो भी एग्जाम आएंगे हमें फॉर्म सारे भरने हैं, क्लियर है। और जैसे ही जैसे हमारे एग्जाम आते रहेंगे, बीस बीस दिन का जो गैप होगा, जो बीस बीस दिन में हम उनके मॉक टेस्ट लगा लेंगे, अपनी अच्छी सी तैयारी हो जाएगी, सिलेक्शन होते रहेंगे। एक साथ ही आपको देखने को मिलेंगे दो हज़ार पच्चीस में तीन से चार या चार से पांच एग्जाम एक साथ निकल गए, ठीक है। तो जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।